किसान साथियों, जो मैंने दो दिन पहले तीन सौ इकहत्तर नंबर की वीडियो दिखाई थी, उसमें बताया था कि टहनी सूखने पर आपको क्या करना चाहिए और ये रोग क्यों होता है। हाँ, उससे दो दिन पहले मैंने इस पर तेरह जीरो पैंतालीस और एक ग्राम माइक्रोन्यूट्रेंट का स्प्रे कराया था। पत्ते नए निकल रहे थे और हमने पानी भी दिया था और पत्ते सब अच्छे हैं इस टाइम। आज जब मैं सुबह इनका निरीक्षण कर रहा था तो मैंने देखा कि इन पर एक समस्या है। वो समस्या क्या है, आज हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। किसान साथियों, मुझे एक किसान ने कुछ फोटो भेजे थे और जब मैंने वो देखे तो मैं दंग रह गया कि इस किसान ने अपने खेत में कितने दिन तक अपने पौधे नहीं देखे हैं। मैं बार बार कहता हूं कि आपको पौधों में कम से कम तीन दिन में एक बार अवश्य जाना चाहिए। जब मैंने देखा तो आप देखिए कि मेरे पौधों में किस प्रकार एक आज मुझे समस्या मिली। इसमें ये सफ़ेद जो चूर्ण होता है, जिसे शुगर की तरह होता है, ये जो बारीक चीनी होती है उसकी तरह से इसमें एक रोग आता है और फिर उससे ये एक्चुअली सिलिड के कीट होते हैं। उसके बाद में ये कीट बनते हैं और जब कीट बनते हैं तो कीटों द्वारा जो मल उत्पन्न होता है उससे हमें ब्लैक एफिड भी मिलना शुरू हो जाता है। आप देखिए इस किसान के इन पौधों पर किस प्रकार ये बीमारी आई है और कितनी अधिक तीव्रता में है। जब मैंने देखा इन पौधों में अच्छी तरह निरीक्षण किया कि मुझे वही चीज़ नज़र आई इसमें। आइए मैं आपको थोड़ा ध्यान से दिखाता हूँ। बहुत बारीक है, आप ये देखिए, ये यहाँ पर ये देखिए, ये चूर्ण सा है इसमें। और अगर आप यहाँ पर भी देखेंगे तो ये देखिए, ये इसमें सिलिड के कीट भी नज़र आएंगे यहाँ पर, जो कि फ़ोटो में आपको अच्छी तरह से मैंने जब सुबह इकट्ठे किए थे तो उन पर आपको अच्छी तरह से पता चलेगा। अब हमारे इन पौधों पर नए नए जो पत्ते निकल रहे हैं, हमें उनकी भी सुरक्षा करनी है। और ये देखिए, ये मेरा एक कुमकाट का पौधा है और इस पर कितने फूल आए हुए हैं। देखिए ये कितने फूल हैं। जो नावेद जी जो हमारे बताते हैं कि अप्रैल में टहनियों पर और अंदर की तरफ फूल आते हैं, देखिए कितने अधिक फूल हैं इस पर। अगर मैं इसकी सुरक्षा नहीं करूंगा इस समय तो ये पूरे के पूरे पौधे को कवर कर लेगा और फूल भी खराब होंगे और हमें फल भी नहीं मिलेंगे और हमारी सारी पत्तियां ख़त्म हो जाएंगी फिर से, जो हमें नहीं होने देना है। इसे बोलते हैं Citrus Psyllid कीट। और आप ये देखिए कि ये बिल्कुल कोमल जगह पर शुरू होता है। ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए, और इन्हीं पत्तों को खाना शुरू करता है।
अब इसका इलाज क्या है और ये क्यों होता है और किस समय होता है। आज अगर मेरे यहाँ देखो तो कल शाम भी कुछ बादल थे आसमान में और आज भी इस समय कुछ बादल हैं और गर्मी बहुत पड़ रही है। टेम्परेचर चालीस से ऊपर जा रहा है और जो मैंने खेत में अभी अमरूद के खेत में जो पानी दिया है उससे थोड़ी नमी बढ़ी, ऊपर से बादल आए और दिन में जो धूप निकलती है बहुत तेज़ निकलती है। ये दो तीन मुख्य कारण हैं जिनकी वजह से ये होता है। जैसे जैसे गर्मी अधिक बढ़ेगी ये ख़त्म होगा, लेकिन तब तक आपके पौधों को बहुत कुछ नुकसान कर चुका होगा। ये एक कारण है कि आसपास जितने भी गेहूं के खेत हैं सब कट चुके हैं और वहां से जो धूल वगैरह आती है वो भी एक प्रभाव देती है इन पौधों पर। तो आइए हम इन पर बात करते हैं कि इनकी हमें क्या सुरक्षा करनी चाहिए। इस कीट के लिए आप दो तीन दवाई मैं बताता हूं, मैं जैविक भी बताऊंगा और मैं इसमें केमिकल भी बताऊंगा। dimethoate जो आती है, जो टिफगोर के नाम से आती है, रोगोर के नाम से आती है, दो एम एल प्रति लीटर का स्प्रे कर सकते हैं। profex super का भी स्प्रे कर सकते हैं, दो से ढाई एम एल प्रति लीटर। और आप इसमें साइपरमेथ्रिन का भी स्प्रे कर सकते हैं। इन तीन केमिकल के साथ में ये बिल्कुल आपका समाप्त हो जाएगा। जो लोग अगर जैविक करते हैं तो जो मैंने बताया है doctor Neem plus, doctor Neem plus जो आज मैंने कराया है, आप देखिए मेरा ये कर रहा है, यहाँ पर जो सहायक है ये कर रहा है, वो पाँच एम एल प्रति लीटर लीजिए और उसका स्प्रे करिए और फिर हम दिखाएंगे आपको पाँच दिन बाद कि उसका क्या असर हुआ। दो तीन दिन बाद, बल्कि रोज जब भी बीमारी आए कोई स्प्रे करें आप, तो दो तीन दिन बाद उसका रेगुलर फिर निरीक्षण करें कि कहीं कोई रह तो नहीं गया, और ये ध्यान रखें कि पत्तों में नीचे की तरफ से भी स्प्रे हो। इसमें मुझे एक नींबू की तितली भी दिखाई दी थी, ये देखिए ये नींबू की तितली बैठी है, तो ये भी समाप्त हो जाएगी। जो स्प्रे करते हैं, स्प्रे के लिए एक ध्यान रखना है आपको कि वो पत्ते अच्छी तरह से उस स्प्रे को ग्रहण कर लें। उसके लिए आपको मैक्सिमम ये ध्यान रखना है कि टेम्परेचर पच्चीस से तीस, तीस डिग्री के ऊपर टेम्परेचर नहीं जाना चाहिए और धूप अधिक नहीं होनी चाहिए। अगर तीस से ऊपर है तो उसका असर बहुत कम होगा और आपके पत्तों पर दवाई अच्छी तरह से वो उसको ग्रहण नहीं कर पाएगा। तो कोशिश कीजिए सुबह छः बजे से लेकर नौ बजे तक स्प्रे करें और शाम को जैसे अब समय हो गया है फिर आप चार या पाँच बजे से स्प्रे करें और दो घंटे फिर स्प्रे करिए, तो आपके पौधे स्वस्थ होंगे। जब भी नए पत्ते निकलते हैं तो आपको ये बहुत ध्यान रखना है कि उन पौधों पर बार बार निरीक्षण करिए, कोई समस्या तो नहीं है।
किसान साथियों, अगर इसका समय पर इलाज नहीं हुआ तो ये टहनियों पर बुरी तरह चिपक जाएगा। टहनियों पर चिपकने के बाद जो इसका मल होगा उससे ब्लैक एफिड भी आएगा और आपके पूरे पौधे को ये गिरफ्त में ले लेगा। जितने फूल हैं सब गिर जाएंगे और सारी पत्तियां भी नष्ट हो जाएंगी। नींबू की तितली भी आएगी इस पर। और ये देखिए, इसका ही परिणाम होता है कि ब्लैक एफिड भी आपका आता है। तो अपने नींबू के पौधों में इन बातों का ध्यान रखेंगे तो पौधे स्वस्थ होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।